प्रेगनेंसी के दौरान पेट में हल्का दर्द होना सामान्य बात है, जिसके बारे में ज़्यादा सोचकर आपको डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपका इस पर ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि दर्द ज़्यादा तेज होने या इसके लंबे समय तक रहने पर यह आपके और आपके शिशु के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान आपके पेट में कई कारणों से दर्द होता है। प्रेगनेंसी में पेट दर्द कभी कुछ लक्षणों की वजह से होता है तो कभी किसी दूसरी मेडिकल कंडीशन की वजह से। इसीलिए प्रेगनेंसी के दौरान पेट में दर्द होने पर आपको तुरंत अच्छे से इसकी जांच करवानी चाहिए। अब हम बात करते हैं कि आमतौर पर प्रेगनेंसी के दौरान पेट में दर्द होने के क्या कारण बनते हैं। गैस और कब्ज। प्रेगनेंसी के दौरान गैस और कब्ज की दिक्कत होना आम बात है, जिसके कारण शरीर में प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन की मात्रा बढ़ जाती है। ये प्रेगनेंसी के सामान्य लक्षणों में से एक है, जिसका हर एक गर्भवती महिला अनुभव करती है। पेट में गैस और कब्ज होने के कारण खाना समय पर हजम नहीं हो पाता और आप समय पर शौच नहीं जा पाते और आपका पेट पूरी तरह खाली नहीं होता। पेट खाली ना होने के कारण और पाचन की क्रिया धीमी होने के कारण पेट में दर्द और दूसरी कई परेशानियां होती हैं। इन सबसे बचने के लिए आपको दिन भर में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान आपके गर्भाशय का आकार धीरे-धीरे बढ़ता है। आकार बढ़ने के कारण पेल्विक एरिया और पेट में मौजूद दूसरे अंगों के बीच डिस्प्लेसमेंट शुरू हो जाती है, जिसके कारण आपके पेट में दर्द की समस्या सामने आती है। गर्भाशय बढ़ने के कारण आपको दूसरी भी परेशानियां होती हैं, जिसमें जी मिचलाना और उल्टी होना शामिल है। ब्रेक्सटन हिक्स संकुचन। प्रेगनेंसी के दौरान आप प्रेगनेंसी के ढेरों लक्षणों को खुद में महसूस करती हैं। ब्रेक्सटन हिक्स संकुचन भी उन्हीं में से एक है। जब आपके शरीर में पानी की कमी होती है तो आप इस लक्षण से जूझती हैं, जिसके कारण आपकी मांसपेशियों में खिंचाव एवं तनाव होता है और पेट में दर्द की समस्या होती है। इस बीमारी से बचने के लिए डॉक्टर दिन भर में कम से कम दस गिलास पानी पीने की सलाह देते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान पेट दर्द होने के कारणों में Ectopic pregnancy का नाम भी शामिल है। प्रेगनेंसी के दौरान अगर आप अपने पेट में दर्द महसूस कर रही हैं तो आप Ectopic pregnancy से पीड़ित हो सकती हैं। यह एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें आप गर्भाशय के बदले फैलोपियन ट्यूब या पेट में गर्भधारण कर लेती हैं। प्रेगनेंसी की शुरुआत में इसका पता लगाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इस दौरान पेट में दर्द होने पर आपको तुरंत प्रेगनेंसी का चेकअप कराना चाहिए ताकि आपके पेट में दर्द के कारण का पता लगाया जा सके। इन सब के अलावा भी प्रेगनेंसी के दौरान पेट में दर्द होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जिसमें समय से पहले डिलीवरी होने के लक्षण, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, गर्भपात होने का खतरा, गाल स्टोन, अपेंडिसाइटिस, प्लेसेंटा का टूटना, सूजन आदि शामिल हैं। प्रेगनेंसी आपके जीवन का बहुत ही खास पल होता है, इसीलिए इस दौरान आपको सावधान रहना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में ढेरों परेशानियां होती है और पेट में दर्द होना भी इन्हीं में से एक है। जैसे जैसे आपके शिशु और गर्भ का आकार बढ़ता है, वैसे वैसे मांसपेशियों पर खिंचाव और तनाव बढ़ता है, जिसके कारण हल्का दर्द होना स्वाभाविक है। लेकिन पेट में तेज़ दर्द होना या दर्द का कुछ दिनों तक लगातार रहना खतरे की ओर इशारा करता है, इसलिए इसका तुरंत इलाज करना चाहिए। प्रेगनेंसी के दौरान लंबे समय तक पेट में दर्द या दूसरी किसी भी परेशानी को नज़रअंदाज ना करें। आपके साथ साथ आपके गर्भ में पल रहे शिशु के लिए परेशानी खड़ी हो सकती है। पेट में किसी भी तरह की कोई दिक्कत या परेशानी होने पर डॉक्टर से मिलें, उसका अच्छे से जांच करवाएं और इलाज करवाएं। आपको प्रेगनेंसी के दौरान पेट दर्द से बचने के लिए ज़्यादा भागदौड़ नहीं करनी चाहिए, कोई भी भारी भरकम काम नहीं करना चाहिए। समय पर शौच जाएं, पेशाब जाएं, पेट पर खिंचाव या प्रेशर देने से बचें। कोई भी ऐसी चीज़ खाने से बचें जिससे गैस बनने की संभावना होती है। सॉफ्ट चीज़ों को थोड़ी-थोड़ी मात्रा में खाएं ताकि वे तुरंत हजम हो जाएं। कम से कम दिन भर में 10 ग्लास पानी और साथ ही फलों का जूस ज़रूर लें। डॉक्टर से बात करने के बाद आप हल्का फुल्का योग और व्यायाम कर सकती हैं। एक बार में ज़्यादा खाना खाने के बदले थोड़ा-थोड़ा करके कुछ समय के अंतराल पर खाएं। गैस या कब्ज के कारण पेट में दर्द होने पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर वाली चीज़ों का सेवन करना चाहिए। पेट के जिस हिस्से में दर्द हो उस जगह बोतल में हल्का गर्म पानी डालें और उससे सेक करें, जिससे आपको राहत मिलेगी। पेट में दर्द होने पर आप हल्का गर्म पानी से स्नान भी कर सकते हैं। यह दर्द से राहत दिलाने में मदद करती है। प्रेगनेंसी की स्थिति में आपको ज़्यादा से ज़्यादा आराम करना चाहिए। काम करने से भी पेट में हलचल होने के कारण दर्द की समस्या होती है। इन सब के अलावा दर्द तेज या ज़्यादा परेशानी होने पर खुद इसका इलाज ढूंढने की बजाय अपने डॉक्टर से मिलें। तो इस तरह से प्रेगनेंसी के दौरान पेट दर्द की समस्या हो सकती है। आपको अगर ये समस्या है, ये कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.